Hello friends, welcome to my channel. So friends, अगर आपने हाल ही में बालों को हाईलाइट करवाया है, हाईलाइट करवा चुकी हैं तो तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को फुल वॉच करिए, स्किप मत करिए फ्रेंड्स। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको वो मिस्टेक बताने वाले हैं जो अक्सर लड़कियां, गर्ल्स जो होती हैं, बालों को हाईलाइट करवाने के बाद करती हैं तो उनके बाल काफ़ी ख़राब हो जाते हैं, रफली हो जाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे tips लेके आई हूँ। अगर आप उन उनको फॉलो करेंगे तो आपके बाल है जो लॉन्ग लास्टिंग तक हेयर कलर आपके बालों में वो चल सकता है। सो फ्रेंड्स, अक्सर हम देखते हैं कि हम बाल हाईलाइट तो करवा लेते हैं पर हमें कुछ मेन इंपॉर्टेंट tips का जो ध्यान रखना होता है वो हमें नहीं पता होता और कुछ ही देर में हमारे बाल है वो ख़राब होने लगते हैं, जो कि आप अपनी ही गलतियों की वजह से करती हैं। अगर आपको पता होगा तो आप नहीं ऐसे बाल आपके ख़राब होंगे। तो वही वीडियो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। वीडियो अगर हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए। So friends, tip number one ये है कि अगर आपने बाल अपने हाईलाइट करवाए हैं तो आपको आपको इस बात को अवॉइड करना है कि आपने गर्म पानी से अपने बाल नहीं वॉश करने हैं। नॉर्मल पानी से ही आप अपने बाल वॉश करिए तो आपका जो कलर है, हेयर कलर है, लॉन्ग लास्टिंग रहेगा। सो फ्रेंड्स, अगर आप हॉट वाटर से अपने बालों को वॉश करेंगे तो एक तो ये होगा कि आपके बालों का जो हेयर कलर है जल्दी से ख़राब हो जाएगा और बालों की जो लुक है वो भी दिखने में अच्छी नहीं आएंगी। बाल भी आपके बहुत ही रफ़ हो जाएंगे और आपके बाल जल्दी झड़ने लग जाएंगे। तो इसलिए आप कोशिश करिए कि आप नॉर्मल वाटर से ही अपना जो बाल है वॉश करें। So friends, tip number two ये है कि अगर आपने बाल अपने हाईलाइट करवाए हैं तो आप उसे धूप से बचा के रखें, काफ़ी देर धूप में ना खड़े रहें, धूप से जाने में अवॉइड करिए और आपके बाल जो है कलर लॉन्ग लास्टिंग तक चलेगा। फ्रेंड्स, धूप में जाने के लिए मैं इसलिए मना कर रही हूँ क्योंकि जो फास्टली जो यूवी रेस की किरणें होती हैं वो आपके बालों को डैमेज कर सकती हैं और बालों की जो लुक है आपकी ख़राब हो सकती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको लंबे समय तक कहीं धूप में सफ़र करना भी पड़े तो आप अपने बालों को प्रोटेक्ट कर सकती हैं, किसी रुमाल से या दुपट्टा से आप उससे ढक कर सकती हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। सो टिप नंबर थ्री है फ्रेंड्स, अगर आप अपने बालों को स्ट्रेट करना चाहती हैं, अगर हेयर स्ट्रेटनर से स्ट्रेट कर रही हैं तो आप इस बात का ध्यान रखें कि पहले आप उनमें से अच्छा सा हेयर सीरम लगा लें, उसके बाद ही आप अपने बाल जो स्ट्रेट करें। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, एक तो आपका जो हेयर कलर करवाया है आपने वो लॉन्ग लास्टिंग चलेगा, दूसरा आपके बाल सिल्की और स्मूथ दिखेंगे और शाइन भी बरकरार रहेगी बालों की।
सो टिप नंबर फोर है फ्रेंड्स, कई बार क्या होता है, हम गलती कर लेते हैं, बाल हम हेयर कलर करवा करवा लेते हैं, हम नॉर्मली जैसे पहले शैम्पू करते थे बालों को वैसे ही कर लेते हैं, बट ऐसा आपने गलती बिल्कुल भी नहीं करनी। जहाँ से आपने बाल हेयर कलर करवाए हैं उन बुटीक से पूछ लें आप कि आपको कौन सा हेयर कलर के ऊपर शैम्पू आपका जाएगा, वही आप शैम्पू यूज़ करिए। सो मार्केट में फ्रेंड्स काफ़ी अच्छे अच्छे शैम्पूज़ हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं, जो आपके बालों का जो कलर भी बरकरार रखेगा और आपकी शाइनिंग में भी बिल्कुल भी कमी नहीं होगी और बाल भी आपके लॉन्ग लास्टिंग हेयर कलर चलेगा बालों का friends. So tip number five है फ्रेंड्स, अगर आपने हेयर कलर करवा रखा है या करवाने का सोच रही हैं तो उसके बाद आप जो ऑयलिंग मसाज करती हैं, जैसे ज़्यादातर बाल रफली हो जाते हैं तो लेडीज़ क्या करती हैं, ऑयल मसाज करती हैं बालों में, तो आपको ऑयल मसाज हफ्ते में एक बार ही करना होगा। अगर आप ऑयलिंग मसाज आप बार बार करेंगे तो आपके जो बाल है एक तो रफ़ हो जाएंगे, थोड़ी देर के लिए तो आपको लगेगा कि हाँ मेरे बाल कुछ अच्छे हैं, सिल्की स्मूथ है। जब जब आप अपने बाल वॉश करेंगे तो उसके बाद आपको रियलाइज़ होगा कि बाल आपके काफ़ी रफ़ हो गए हैं। ये हफ्ते में एक बार ही आपने आपने ऑयलिंग मसाज लेनी है, वो भी हल्का गुनगुना कर सकते हैं ऑयल, बट ज़्यादा गुनगुना नहीं करना वरना आपके बाल ख़राब हो जाएंगे। ऑयल मसाज के बाद आप जब हेयर वॉश करेंगे अच्छे से शैम्पू के साथ, उसके बाद आप अपने बालों पे अच्छा सा सीरम लगा के आप उसे कैरी कर सकते हैं अच्छी तरह से। तो ये थे मेरे आज के फाइव टिप। अगर आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करिए। तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए और अच्छे अच्छे आइडिया आपके साथ शेयर करते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।